नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज मैं आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही दिव्य, बहुत ही भैतरीन और बहुत ही जपरदस तरीके से काम करने वाली चीज लेकर आया हूँ जो आपके चेहरे को बेहद, साफ, फेर और ब्र औरिश्मेंट देगा दोस्तों इस चीज को आप आम चीज मत समझेगा इसके अंदर दोस्तों बहुत ही बहतरीन क्वालिटी का स्किन बेनिफीशल फैटी एसिट पाया जाते हैं लाइक पालमिटिक ओलिक ये सारी चीजे ये सारी कॉंपोनेंट्स स्किन टोनिंग को बहुत ही बहतरीन तरीके से इंप्रूफ करते हैं जी हाँ दोस्तों ये सकिन को हाइड्रेटरेडिर रखता है इसके अंदर दोस्तों इसके अलावा वी टामिन A, वी टामिन C, आईरन, फाइबर और बहुत ही अच्छे कॉालिटी का प्रोटिन भी पैए जाता है इसके अंदर ऐसे तत्व पाय जाते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़ाद हो पीओगी और फायदे मन्द है लेकिन जो चीज में आपके लिए धून करके लाया है तो इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को जानकारी होगी और यह हैं, आपकी तरचा को गोरा करने के लिए, उन्हें healthy बनाने के लिए, खोई ही चमक को वापस लाने के लिए, काले पन को दूर करने के लिए, धूप के कारण झुक पिग्मेंटेशन हो जाती है, तरचा जल जाती है, काला पन साजाता है, छेरे के रंगत खो जाती है, दो से तीन दिन में इसका असर आपके चेहरे पर दिखने लग जाया क्योंकि दोस्तों मैं आपको पहले ही कहा कि एक तो इसके बारे में शायद आप लोगो को पता नहीं होगा और यह बहुत ही जबर्दस चीज है इसके अंदर जो कॉम्पोनेंट्स पाइजाते हैं बहुत ही स्किन टोनिंग के लिए स्किन गलोइंग के लिए स्किन को फेर करने के लिए स्किन वाक्टिंग के लिए बहुत ही ज़ाद होगी है जो भी लड़के लड़कें को किसी भी मुस्के से किसी भी क्रीम से किसी भी टोटके से कोई फायदा नहीं मिला उनके लिए यह नेचर का का प्रकृती अमूल लिभ भैट है यह आप सभी लोगों को बहुत ही जादा फाइदा super करेंगा और सकिन को फियर करने के लिए साफ करने के लिए इससे छोटा इससे बेधरिन इससदा और इससे आसार नुसका आप अबकां सिर्फ बहुत ही कम चीज़ और हम इसमें इस्तमाल करेंगे और जिन लड़के लड़कें के पास जो गाउंदे हाथ में रहते हैं जो बड़ बड़े ब्यूटी पालस नहीं आ सकते हैं उन सब के लिए यहां बहुत ही इसलिए है और मैंने कहा कि बहुत ही बहतरी और लाइक कीज़ेगा दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीज़ेगा और इसका पूरा फायदा मिले ध्यान से वीडियो को अंतिम तक देखेगा छोटी से वीडियो है दोस्तों सबसे पहले दूसके हम सबसे पहले चाहिंगे बेसन एक चम्मच हमने बेशन लिया, दोस्तों बेशन को मैंने क्यों लिया है, देखिए, बेशन सदियों से इस्तमाल किया जाता है घर में, और बेशन पर आप भरोसा कर सकते हैं, बेशन पर आप भरोसा करते हैं, क्योंकि यह चीजी ऐसी है, और यह गोरेपन को बढ़ाती है, टा कि इसके बाद दोस्तों हम अग्ली चीज मिक्स करेंगे वह लगभग मों एक चमज क्यए आसपास दोस्तों हमें सुम्पset करेंगे एलोवीरा जेल एवायरा जेल भी स्किन को काफी टॉन करता है लाइटिन करता चरशानी हो काले पन की परशानी हो सक शिरे का सिनका कालरी उड़ गाया मिर्झ रखाव 192 हूर Bishop अब बिगवान्व करीक कि अधार तो जिनके चेहरे पर किसी भी तरह के परशानी है जाए हो बाल तबो कि परशानी हो काले पन के परशानी हो पिंपल्स मैंने का या लोगों को यह फायदा करेगा तो हर लोग कि इस उसके का इस्तिमाल कर सकते हैं और इस वीडियो को अंतिर तक ज़रूर देखे गए हैं पर हमने दोनों को आपस में मिक्स कर लिया ठीक है दोस्तों अब इसके बाद दूस्तों यह चीज कौन सी है जहां पर जो लोग सिर्फ वो बेचते हैं और ड्राइफ रूट्स का जो किश्मिश उनके दुखान पर आपको यह बहुत आसानी से मिल जाएगी और यह है दोस्तों इसे हम कहते हैं गोजी बेरी गोजी बेरी आप कहिएगा मुझे गोजी बेरी दे दो वह आपको गोजी बे जाएगा तो इसको पीसने में बहुत असानी होगी और बहुत ही सॉफ्ट होता है या बहुत ही अपने आप में सॉफ्ट होता है इसकिन को भी सॉफ्ट करता है हाथों से पर इससे मसल लिएगा हाथों से भी आप यू ले करके तुरंद आप देखिएगा आराम से अब हाथ इसके बाद दोस्तों आप इसे ले करके अपने चेहरे पर लगा लें और एक लेप की तरह लगा लें पहले थोड़ा देर अपने चेहरे पर अच्छे से माल मसाज करें स्क्रब करें चेहरे को अच्छे से हलके हाथों से दो चार मिर्टा करें उसके बाद पूरे लेप की तरह अपने चेहरे पर लगा लें ठीक है लेप की तरह दोस्तों आप इसे अपने चेहरे पर लगाने के बाद आपको क्या करना है कि इसे कम से कम आदे घंटे के लिए अपने चेहरे पर रखना है और आदे घंटे के बाद इसे दोलेना है दिन में हर दिन आप इसका परोग करें अगर आप पस वक्त कम है फिर भी एक दिन गयाप लेकर आप इसका परोग जरूर करें आप पाएंगा दोस्तों कि यह आपकी चेहरे की आपकी तोचा की सारी परशानियों को दूर करके, काले पन को दूर करके, दाग दबो को मिटा करके, निशान को मिटा करके, पिग्मेंटेशन को मिटा करके, रिंकल्स को कत्म करके, आपके चेरे को बहुत फेर, आपके चेरे को बहुत फ्राइट, बहुत ग्लूइंग और बहुत ही एक संदर रवान बना देगा आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद